नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel GSMP clinic and news में आपका स्वागत है। आज का वीडियो बिल्कुल गरीब तबके के व्यक्ति के लिए है, बिल्कुल गरीब मरीज के लिए है। जो व्यक्ति समय पर अच्छा खाना नहीं खा सकते हैं, उनका शरीर धीरे धीरे कमज़ोर होते जा रहा है या अन्य कोई बीमारी से यदि आपको लगता है कि लकवा मार देगा, पैरालिसिस मार देगा, आपके शरीर में दाएं बाएं ऊपर नीचे कहीं भी हो सकता है, उस समय में आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप कस्टिकम नाम की दवा आप इसको थर्टी या दो सौ में आप किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से, होम्योपैथिक चिकित्सक से आप मिलकर इस दवा का उपयोग कर सकते हैं। जैसे ही लगेगा कि मेरा अंग पैरालिसिस की तरफ बढ़ रहा है, अंग मेरा सुन हो रहा है, तो आप घबराइए नहीं, आप डॉक्टर से बाद में मिलिए, लेकिन पहले इसे आप सेवन एक बार अवश्य कर लीजिए। ये बहुत सस्ते दर पर आपको किसी होम्योपैथिक स्टोर से अथवा किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से आप मिलकर इस दवा को ले सकते हैं। इसे आपको यदि सही समय पर आप इसे प्रयोग करते हैं तो मुझे आशा है कि आपको पैरालिसिस नहीं मारेगा, आपको पैरालिसिस उसी जगह रुक जाएगा। यदि इस दवा के अंतर्गत आपका बीमारी आता है तो हो सकता है कि पैरालिसिस आपको पूर्ण रूप से ठीक हो जाए। यदि आपका पैरालिसिस यदि मार दिया है एक बार तो फिर उसे रिकवरी करना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन यदि आप पैरालिसिस की तरफ बढ़ रहे हैं, आपका शरीर पैरालाइज होने वाला है, यदि आपको लग रहा है कि कोई अंग मेरा सुन्न हो रहा है, ऐसे कस्टिकम का प्रभाव हमारे दाहिने शरीर पर होता है। यदि आपके दाहिने हाथ में या आपके चेहरे पर इसका अगर पैरालिसिस का असर आ रहा है, आपको धीरे धीरे सुन्न हो रहा है, हाथ लगेगा कि सुन्न हो रहा है मेरा, अब नाकामिल हो जाएगा, चेहरा लग रहा है कि सुन्नपन आ रहा है, तो उस समय आप बिल्कुल किसी डॉक्टर से मिलकर आप इसे दवा को ले सकते हैं, फार्मेसी से ले सकते हैं, अथवा हमारे WhatsApp number nine eight zero one seven five seven five three three यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ संतावन पाँच सौ तैंतीस पर आप बात करके मुफ्त में सलाह ले सकते हैं। तो आपको पैरालिसिस से यदि आपको बचाना है, घर परिवार को बचाना है, तो कृपया इस दवा को आप अवश्य नोट करके रखें। आपको ज़िंदगी में काम बहुत अच्छा से आएगा। ये ये आपको ज़िंदगी में कभी ना कभी ज़रूर इसकी ज़रूरत पड़ेगी। आप देख रहे हैं कस्टिकम थ्री, कस्टिकम थ्री, आप इसे दो बूंद दिन में तीन बार लीजिए। अक्सर पैरालिसिस यदि रात में यदि होता है तो आप समझ भी नहीं पाएंगे, आपका शरीर पूरा पैरालाइज हो जाएगा। पैरालिसिस होने के पहले कोई ना कोई सिम्टम आपको ज़रूर देता है। मनुष्य उस समय में बहुत ज़्यादा सुस्त रहता है, बार बार उसे पेशाब लगती है, कोई ना कोई उस समय में अपने को अनफिट जरूर पाएगा। यदि आपको लगातार कोई अंग सुन्न होने होने जैसा बुझा रहा है और आपको बार बार पेशाब उस समय हो रहा है या पैखाना हो रहा है या गर्मी किसी ढंग का कोई कंप्लेन है, तो आप इसे कस्टिकम को भूले नहीं। आप उसके पहले इस दवा का आप प्रयोग करेंगे तो हमें लगता है कि आपको पैरालिसिस उसी समय रुक जाएगा। फिर अदर डॉक्टर से, होम्योपैथ से, आयुर्वेद से, एलोपैथ से, जिस डॉक्टर से आपको मिलना चाहें आप मिल सकते हैं। पहले अपने को सेफ कीजिए, पैरालिसिस से अपने को बचाइए। यदि पूरा अंग पैरालाइज एक बार हो जाता है तो उसे रिकवरी करना नामुमकिन होता है। तो कहने का मेरा मतलब है कि समय से यदि आपको हाथ पैर या कोई भी चेहरे का दाहिना अंग, ऐसे तो हर जगह के पैरालिसिस पर काम करता है, विशेष विशेषकर दाहिने अंग पर इसका खास इफेक्ट होता है और इसे खाएंगे तो आपको निश्चित रूप से आपको बचाव करेगा। अन्य इसके दवा साथ में आप जेलसेमियम एकोनाइट भी ले सकते हैं, लेकिन वो अनुभव इसके लिए हो तब ले सकते हैं। लेकिन जो साधारण भी जानकार हैं या जानकारी रखते हैं होम्योपैथी का और उनको होम्योपैथिक दवा में रुचि है और होम्योपैथिक दवा ही खाना चाहते हैं, शुरू से होम्योपैथिक दवा ही उनको सेट करता है। अगर होम्योपैथिक दवा काम नहीं करता है तभी वो एलोपैथिक चिकित्सा कराते हैं, एलोपैथिक चिकित्सक के पास जाते हैं। उन्हीं लोगों की आज का वीडियो खास है। तो कस्टिकम क्यू को आप घर पर ज़रूर रखें। जैसे कोई कहेगा, आपको किसी डॉक्टर से पूछने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कोई कहेगा कि लगता है कि पैरालिसिस हो जाएगा, मेरा पैरालाइज हो जाएगा, अंग सूख रहा है, सुनपन बुझा रहा है, बिना आप रोक टोक के कस्टिकम को आप दीजिए, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। डॉक्टर से पूछकर सलाह लेकर आप देते हैं तो और अच्छी बात है, नहीं भी है तो आप फर्स्ट एड के रूप में इसे आप दे सकते हैं। आप इसके बारे में यूट्यूब से या अच्छे बुक का अध्ययन कर सकते हैं। आप कहीं से भी इसके बारे में जानकारी इकट्ठा करके घर पर आप रखिए। बहुत सुंदर दवा है, बहुत अच्छी दवा है, आपका आकस्मिक ये जीवन को बचा सकता है, बच्चे के जीवन को बचा सकता है। इसमें यही काम बड़े बड़े डॉक्टर भी नहीं कर पाएंगे। यदि आप समय से इस दवा को दे देंगे तो अमृत तुल काम करता है, बेजोड़ है दवा। आपके काम को देखकर आप आश्चर्य करेंगे कि होम्योपैथिक में इतनी भी शक्ति है कि पैरालिसिस को रोक देगा।
और अपना नियमित चेकअप कराइए। कहीं भी अगर यदि आपको पैरालिसिस जैसा समझ में आ रहा है तो आप बिना देरी किए डॉक्टर से मिलिए। आप देरी करेंगे तो आप फेरे में पड़ सकते हैं। मेरी सलाह है कि आपको कहीं शरीर में सुन्नपन दिखाई देता है, सुन है, कोई भी अंग सुन हो रहा है, काम नहीं कर रहा है, लग कमज़ोर होते जा रहा है, बल नहीं मिल रहा है उस पर, ताकत उस अंग में नहीं आ रही है, तो आप समझिए कि आप पैरालिसिस की तरफ बढ़ रहे हैं। आप यदि आप रुकना चाहते हैं आप तो उसे रोक सकते हैं। कस्टिकम थर्टी से दो सौ से वन एम से जो भी मिले उस पोटेंसी को उसे दे सकते हैं। लो पोटेंसी हो तो अच्छी बात है। और इसे आप किसी भी अच्छे चिकित्सक से राय लेकर इस दवा को अपने घर पर अवश्य रखिए, आपको बहुत ही काम आएगा। आज मैं बस इतना ही अपने बात को बता पाऊँगा। नेक्स्ट दिन फिर हम नए वीडियो के साथ आपके बीच हम उपस्थित हम रहेंगे। तब तक आप देखते रहिए मेरे YouTube channel GSMP clinic and news. आप अपना ध्यान रखिए, टेक केयर, गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।